क्या आप जानते हैं भारत के पहले टेस्ट कप्तान कौन थे? आइए जानेंगे उनके बारे में विस्तार से। वीडियो में हमारे साथ बने रहे। मैं हूं आपका होस्ट आकाश कुमार, आप देख रहे हैं Stumps And Bails. Harmanpreet Kaur ने शानदार शतक लगाया। इंग्लैंड के खिलाफ महिला वनडे में भारत का सर्वोच्च व्यक्तिगत स्कोर दर्ज किया। Harmanpreet kaur ने नाबाद 111 गेंदों में एक रन बनाए और भारत को कैंटरबरी में एक दो दिवसीय मैच के एक दूसरे मैच में इंग्लैंड के खिलाफ 333 रन बनाने में मदद की। इस दौरान हरमनप्रीत ने अपना ही 9 साल पुराना रिकॉर्ड भी तोड़ा। उन्होंने एक दिवसीय मैच में इंग्लैंड के खिलाफ एक भारतीय महिला द्वारा सर्वोच्च व्यक्तिगत स्कोर के अपने ही रिकॉर्ड को बेहतर बनाया। BCCI अगले साल की शुरुआत में महिला आईपीएल की शुरुआत करने के लिए तैयार है। BCCI अध्यक्ष Sourav Ganguly द्वारा हाल में ही संबंध संघों को भेजा गया एक पत्र रिपोर्ट के अनुसार महिला आईपीएल का पहला सीजन 2023 की शुरुआत में होने की उम्मीद है। 2008 में शुरुआत हुए पुरुषों के आईपीएल की सफलता की दोहराने के लिए कॉल किया गया है और इसमें तेजी से वृद्धि देखी गई है, जिसने इसे दुनिया की सबसे बेहतर लीग की सूची में डाल दिया। Harmanpreet kaur और रेणुका ने भारत को सीरीज में सुरक्षित करने के लिए दूसरे वनडे में इंग्लैंड को हराया। भारत ने बुधवार को कैंटरबरी में सेंट लॉरेंस स्टेडियम में दूसरा टी खेला। तीन मैचों की श्रृंखला में 2-0 से जीतने के लिए इंग्लैंड को अट्ठासी रनों से हराकर प्रमुख फॉर्म में थे। 334 रनों के लक्ष्य के पीछा करने की उतरी इंग्लैंड की टीम 44 ओवर में 245 रन बनाकर सिमट गई, जिसमें रेणुका सिंह ने भारत के लिए चार विकेट चटकाए। शुरुआत में भारत ने 50 ओवरों में 5 विकेट पर 333 रन बनाए, जिसमें कप्तान Harmanpreet kaur ने 111 गेंदों पर 143 रनों की नाबाद पारी खेली। इस दिन भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर उद्घाटन टी विश्व कप फाइनल के लिए क्वालिफाई किया था। इस दिन 15 साल पहले एम एस धोनी की अगुवाई वाली युवा टीम टूर्नामेंट के फाइनल में पहुंचने के लिए उद्घाटन आईसीसी ट्वेंटी विश्व कप 2007 में सेमीफाइनल गेम में ऑस्ट्रेलिया पर जीत दर्ज की थी। हालांकि भारतीय पारी की शुरुआत उतनी मजबूत नहीं रही जितनी उन्हें उम्मीद थी, क्योंकि ब्लू इनिंग्स में पुरुषों ने अपने दोनों सलामी बल्लेबाज को जल्दी खो दिया, लेकिन यही युवराज सिंह ने 30 गेंदों में 70 रन की क्रूर पारी खेली थी। सुनील गावस्कर ने टीम इंडिया पर कुछ सवाल उठाए हैं। सुनील गावस्कर चाहते हैं कि टीम इंडिया प्रबंधन अगले प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका जवाब दे। सुनील गावस्कर ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले टी में दीपक चहर से आगे उमेश यादव को खिलाने के लिए भारत के फैसले पर सवाल उठाया। आईसीसी टी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस स्कॉटलैंड ने टूर्नामेंट के लिए 15 सदस्यीय मजबूत टीम का नाम लिया। विश्व कप 2022 के लिए जाने के लिए कुछ और हफ्ते के साथ स्कॉटलैंड ने मार्की टूर्नामेंट के लिए 15 सदस्यीय टीम का नाम दिया है। 15 लोगों के एक प्रमुख जोड़ी में एक युवा खिलाड़ी है। पेसर जोशी डेवी और ब्रेड व्हील ने यूएई में टूर्नामेंट के पिछले साल के चरणों के दौरान अच्छा प्रदर्शन किया और उन्हें एक मजबूत टीम में चुना गया है, जिसकी कप्तानी अनुभवी बल्लेबाज रिचर्ड ब्रेटिंग करेंगे। भारत के पहले टेस्ट कप्तान मंसूर अली पटौदी, भारतीय क्रिकेट के टाइगर।
को उनके पुण्यतिथि पर याद करते हुए मैं आपसे विदा लेना चाहता हूं। और भी तमाम क्रिकेट की खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Stumps And Bails. अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें Social media platform से फॉलो करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।